Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है penile vitiligo. मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या क्या symptom आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर penile vitiligo क्या होता है? तो ये कंडीशन है जिसमें मेल्स को जेनाइटल एरिया में वाइट कलर के पैचेस फॉर्म होने लग जाते हैं। ज़्यादातर ये कंडीशन मेल्स को पीनिस एरिया में होता है और उन्हें फोर स्किन या फिर शाफ्ट एरिया में हो सकता है। ये कंडीशन पर्सन को ग्लैंड्स में बहुत ही कम होता है। vitiligo होने का मेन रीज़न यही है कि पर्सन के जो मेलानिन है, पिगमेंट, उसकी कमी होने लग जाती है, उनकी डेफिशिएंसी होती है, जिसके वजह से स्किन अपना ओरिजिनल कलर को लूज़ करने लग जाता है और वाइट कलर के स्पॉट्स बनने लग जाते हैं। अब मैं आपको इसका symptom बता देती हूँ कि अगर किसी पर्सन को penile vitiligo हुआ है तो उसमें आपको क्या-क्या सिम्टम्स दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट symptom यही है कि पर्सन का जो जेनाइटल एरिया है उसमें वाइट कलर के पैचेस बन सकते हैं, पर्सन की जो स्किन है उसका कलर लूज हो सकता है। इसके अलावा ऐसे पर्सन को बॉडी के और भी पार्ट्स में vitiligo हो सकता है, जैसे कि उनको हाथ में, पैरों में या फिर लिप्स में उन्हें वाइट पैचेस बन सकते हैं। इसके अलावा पर्सन का जो हेयर है उसका कलर चेंज हो सकता है, ग्रे या वाइट कलर के उनके हेयर हो सकते हैं, उनका जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसका कलर चेंज हो सकता है। इसके अलावा पर्सन को विजन चेंजेस भी हो सकते हैं, पर्सन की जो आई साइट है वो वीक हो सकती है। Penile vitiligo पर्सन को किसी भी एज में स्टार्ट हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर केसेस में ऐसा देखा जाता है कि ये पर्सन को ट्वेंटी ईयर से पहले ही स्टार्ट होने लग जाता है। अगर किसी पर्सन को penile vitiligo होता है तो उन्हें और भी कई सारे इश्यूज होते हैं, जैसे कि उन्हें इरेक्टाइल डिसफंक्शन, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन या फिर ऐसे पर्सन को एंजाइटी, डिप्रेशन जैसी कंप्लेन भी हो सकती है। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को penile vitiligo होने का। तो ये एक तरीके का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जिसमें पर्सन का जो इम्यून सिस्टम है वो खुद के हेल्दी सेल्स को ही डैमेज करने लग जाता है, जिसके वजह से पर्सन की स्किन में मेलानिन का प्रोडक्शन रुक जाता है। और जब भी पर्सन की स्किन में मेलानिन का डेफिशिएंसी होने लग जाए तो वहाँ पे स्किन का कलर वाइट हो सकता है। इसके अलावा और भी कई सारी बीमारियों से ये लिंक होता है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को ऑलरेडी कोई और ऑटो इम्यून डिजीज़ है तब भी पर्सन को ये कंडीशन होती है। जैसे कि अगर किसी पर्सन को ल्यूपस की कंप्लेन है या फिर अगर किसी पर्सन को थायराइड ग्लैंड में कोई इन्फ्लामेशन हो चुकी है तब भी पर्सन को ये कंडीशन हो सकती है। अब मैं आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप सोराइनम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आप ट्यूबरक्यूलिनम थर्टी मेडिसिन या फिर आप आर्सेनिक एल्बम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था penile vitiligo. मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या symptom आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी।
तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.